तो my dear student, नए सेशन के एग्जाम की तैयारी शुरू हो चुकी है, यानी कि 2024 और 25 के सेशन में, 2024 और 25 के सेशन में या फिर उसके आने वाले 26-27 के सेशन के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको BA First year यानी कि बीए प्रथम वर्ष के फर्स्ट सेमेस्टर के यानी कि प्रथम सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के आपको हम पूरा का पूरा भूगोल का सिलेबस यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाले हैं, जहां से ही आपकी परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में आपको बता दूं, जैसे कि सिलेबस जो होता है ना, यहीं से जो सिलेबस होता है, जो टॉपिक्स होते हैं, यहीं से आपकी परीक्षा में प्रश्न आते हैं, ठीक है। अगर आपको सिलेबस और थ्योरी प्लस आपको टॉपिक्स के बारे में जानकारी हो जाती है तो आपको जब परीक्षाएं देने जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा समस्याएं नहीं आएंगी, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं, जैसे कि आपको खाना बनाना है, ठीक है, तो खाना बनाने का तरीका अगर आपको मालूम है कि जैसे कि हमें दाल बनानी है तो उसके लिए हमें क्या-क्या मटेरियल पड़ेगा, ये अगर आपको जानकारी है तो आप कभी भी आसानी से दाल बना सकेंगे। लेकिन अगर आपको जानकारी ही नहीं कि दाल कैसी बनाई जाएगी, नमक कितना डाला जाएगा, दाल कितनी डाली जाएगी उसमें, ठीक है, तड़का कैसे लगाया जाएगा, इसके बारे में जानकारी आपको है ही नहीं तो आप कैसे दाल बना पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए बोलता हूँ कि जब आपकी परीक्षा होगी तो उसमें से कौन से क्वेश्चन आएंगे, क्या जान, क्या पूछा जाएगा, ये अगर आपको पहले ही मालूम पड़ जाए तो आपको उस समय जब परीक्षाएं होने वाली होंगी तो आपको समस्या नहीं होगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे, प्रूफ के तौर पे देख ले सकते हैं। BA First year, अ, फर्स्ट सेमेस्टर है, सब्जेक्ट आपका Geography भूगोल है, ठीक है, और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है फिजिकल Geography। फिजिकल Geography का हिंदी में मतलब होता है भौतिक भूगोल। आपके इस प्रश्न पत्र के नाम से ही पूरा का पूरा, आ, सिलेबस और टॉपिक्स का मतलब समझ में आ रहा है। फिजिकल मतलब जिसको हम टच कर सकते हैं, जिसको हम देख सकते हैं। फिजिकल मतलब भौतिक चीज़ें जिसको हम टच कर सकते हैं, देख, देख सकते हैं। भूगोल, भूगोल मतलब कि पृथ्वी पर जो पूरा का पूरा गोल है हमारी पृथ्वी, उस पर जितनी भी चीज़ें भौगो-, भौतिक चीज़ें हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, जिनको हम देख सकते हैं, ठीक है, उसको ही हम फिजिकल Geography कहेंगे। हम अपनी भाषा में आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि आप भी इसी तरह लिख देंगे तो पूरे नंबर मिलेंगे आपको। और आज की इस वीडियो की खास बात यह है कि पूरा का पूरा जो सिलेबस है, जो यूनिट्स हैं, टॉपिक्स हैं, ये पूरे पूरे इंग्लिश में है, लेकिन आप लोग अच्छे से समझ सकें, हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए पूरे के पूरे सिलेबस को, टॉपिक्स को मैंने यूनिट को हिंदी में भी कन्वर्ट कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पूरी जानकारी मिल गई। जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे Geography हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो, चाहे सोशियोलॉजी, चाहे हिंदी, जितने भी सब्जेक्ट हैं बीए में, सभी आठ यूनिट में डिवाइड है, यानी कि आठ चैप्टर हैं। आठ एक तरीके से लेसन बोल सकते हैं, आठ चैप्टर हैं। इन्हीं आठ चैप्टर, इन्हीं आठ यूनिट से ही चैप्टर बोले, टॉपिक्स बोले, यूनिट बोले, सब एक ही है, ठीक है। तो इन्हीं आठ यूनिटों टॉपिक्स एंड चैप्टर से जुड़े ही प्रश्न आएंगे, इसके बाद इसके अलावा बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। तो ये आठों यूनिट के बारे में आपको तैयार कर लेना है, तो आपको परीक्षा में सफलता पूरी मिलेगी। और ये पूरे पूरे आठ यूनिट है, यहीं से क्वेश्चन आएंगे, ये आठ लेसन है। और ये इंग्लिश में है, लेकिन आपको अच्छे समझा सके इसको मैंने इसलिए हिंदी में कन्वर्ट कर रखा है, तो हम आपको हिंदी की ओर ले चलते हैं, ठीक है। देखिए पहला यूनिट जो है उसके बारे में जानते हैं, फिर सेकेंड, फिर थर्ड बेसिक जानकारी आपको मिलेगी। फर्स्ट यूनिट यानी कि प्रथम यूनिट में आपको जो पढ़ना पड़ेगा या फिर जहाँ से प्रश्न आएंगे वो प्रस्तुत है आप लोगों के समक्ष। भौतिक भूगोल की प्रकृति क्या है, ठीक है, एवं इसके क्षेत्र उत्पत्ति के बारे में बताइए। मतलब कि भौतिक भूगोल, भौतिक भूगोल की प्रकृति के बारे में क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर या फिर पृथ्वी के ऊपर भूतल, यानी कि भू का मतलब कि पृथ्वी यानी कि ज़मीन, ठीक है, और तल का मतलब कि ऊपरी सतह, ठीक है, जहाँ पर आप कुछ भी देख सकते हैं, कुछ भी आप लोग महसूस कर सकते हैं, ठीक है, उस चीज़ को हम कहेंगे भूगोल, ठीक है। भूगोल या फिर भूगोल की प्रकृति। तो भूगोल की परिभाषा अलग-अलग विद्वानों ने, अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने, अलग-अलग भौगोलिकता ने अलग-अलग दी है, ठीक है। तो, तो एक, एक मतलब कि सेंटेंस वे में एक अगर इसकी ऑथेंटिक परिभाषा देखा बताई जाए तो भूगोल वह विज्ञान है, भूगोल वह विज्ञान है जिसके ऊपरी सतह या फिर ऊपरी स्वरूप के बारे में जानकारी मिलती है, उसको हम भूगोल कहते हैं। फिर से सुन लीजिए, भूगोल वह विज्ञान है जिसके ऊपरी सतह की या फिर ऊपरी सतह या ऊपरी स्वरूप की हमको जानकारी या फिर ज्ञान मिलता है। जैसे कि, जैसे कि नदी, पहाड़, समुद्र, झील, वन, झरने, ठीक है, इन सभी के बारे में, यानी कि पृथ्वी की ये सब ऊपरी सतह हैं, पृथ्वी के ऊपर ही है ना ये सब, पृथ्वी के ऊपर ही भाई आपका नदी है, समुद्र है, वन है, ठीक है, झील है, पहाड़ हैं, तो इन सभी का हमको जो जानकारी मिलती है पृथ्वी के ऊपर जितनी भी चीज़ें, इन सभी जो हमको ज्ञान मिलता है, जानकारी मिलती है, इसी को हम भूगोल कहेंगे, ठीक है। इसके बहुत सारे अलग-अलग क्षेत्र हैं जो कि मैंने आपको बताया ही। इसकी उत्पत्ति कैसे हुई इसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। तो ये आपके लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन है, यहाँ से कई सारे प्रश्न बनेंगे, जैसे कि भौतिक भूगोल की परिभाषा दीजिए, भौतिक भूगोल की प्रकृति के बारे में बताइए, भौतिक भूगोल की परिभाषा दीजिए और भूगोल मतलब भौतिक भूगोल की उत्पत्ति के बारे में बताइए। उसके बाद अगला यहाँ पर पॉइंट है ब्रह्मांड। ब्रह्मांड आप लोग बचपन से सुनते आ रहे होंगे, ब्रह्मांड बहुत बड़ा एक टॉपिक है। ब्रह्मांड का मतलब कि संपूर्ण पूरे के पूरी दुनिया, ठीक है, जिसको आप लोग यूनिवर्स बोलते हैं इंग्लिश में। सौरमंडल, सौरमंडल से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, जैसे सौरमंडल की परिभाषा दीजिए, पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में बताइए, पृथ्वी के ऊपरी सतह के बारे में बताइए। तो ब्रह्मांड, सौरमंडल, पृथ्वी, ये भी एक टॉपिक्स हैं जिनसे संबंधित क्वेश्चन बनेंगे। और भूवैज्ञानिक समय पैमाना, भू मतलब कि ज़मीन, वैज्ञानिक का मतलब आप लोग जानते ही, समय यानी कि जो टाइम होता है उसका पैमाना, यानी कि जिस चीज़ को नापा जाता है जिस माध्यम से, उसको पैमाना बोला जाता है, ठीक है। तो इन सभी से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। प्लस पृथ्वी के आंतरिक, पृथ्वी की बाहरी सतह यानी कि ऊपरी सतह फिर क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। एक आधा क्वेश्चन आपको आंतरिक भाग यानी कि पृथ्वी के अंदर की जो चीज़ें हैं, जैसे कि पृथ्वी में कई सारी सतह हैं, ठीक है, उनसे जो क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कि आप अगर मिट्टी अगर पहले खोदते हैं तो कुछ दूर तक आपको दूसरी मिट्टी दिखेगी, फिर फिर आप लोग एक दो फुट तीन फुट खोदेंगे तो आपको दूसरी मिट्टी दिखेगी, फिर इसी तरह आप लोग और खोदेंगे ना तो आपको दूसरी मिट्टी दिखेगी। यानी कि पृथ्वी के अंदर भी कई सारी सतह हैं, ठीक है। जैसे जैसे आप खुदाई करेंगे ज़मीन की, जैसे जैसे आपको विभिन्न प्रकार की मिट्टियाँ देखने को मिलेंगी, कहीं पर कंकड़ मिलेगा, कहीं पर पत्थर मिलेंगे, कहीं पर आपको कोयला भी मिल सकता है, ठीक है, काली मिट्टी मिल सकती है, बालुई मिट्टी मिल सकती है। तो पृथ्वी के आंतरिक भाग के बारे में भी आपको तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है, थोड़े बहुत आपको जानकारी लेनी पड़ेगी, ठीक है। फिलहाल यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इनको बोलते हैं पृथ्वी की कई सारी परत हैं, तीन परतें हैं जिनका नाम मुझे अभी इस समय ध्यान नहीं है, आ, उसमें से ध्यान नहीं आ रहा, बस मैं आपको भी बता देता। आ, वो तीन परतों में पूरी पूरी जो है ये पूरी पृथ्वी जो है तीन परतों में नीचे डिवाइड है, जिनको अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। उसके बाद unit number second, unit number second में महाद्वीप से जुड़े क्वेश्चन आएंगे। महासागर की उत्पत्ति कैसे हुई, भूकंप के बारे में बताइए, भूकंप किसे कहते हैं, भूकंप कहाँ पर आता है, भूकंप के कारण बताइए किस वजह से आता है, ठीक है। भूकंप प्राकृतिक आपदा है, इसके बारे में स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे, महाद्वीपों के बारे में पढ़ना पड़ेगा, महासागरों से जुड़े क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा, भूकंप और ज्वालामुखी फिर क्वेश्चन आएंगे। तो कुल मिला के जो पृथ्वी पर ऊपर होती है, ठीक है, उससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। भू सिंकलाइन, महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत, प्लेट टेक्टोनिक्स की अवधारणा, तो ये आपको सेकेंड यूनिट में यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आपने बड़े महाद्वीप नाम सुना होगा, महासागर जो बड़े बड़े हैं, ठीक है, ज्वालामुखी हो गया, भूकंप हो गया, जो प्राकृतिक आपदाएं हैं कुल मिला के, ठीक है, ये सब प्राकृतिक आपदाएं हैं, भूकंप, ज्वालामुखी जो ये सब हैं, भू सिंकलाइन, तो यहाँ फिर क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे सेकेंड यूनिट में।
अगला है कि अगला यूनिट है तीन नंबर की चट्टानें। तो चट्टानें बहुत टाइप की होती हैं, जिनके बारे में आपको हम चैप्टर वाइज जब क्लास चलाएंगे तो उसमें आपको बताएंगे। तो चट्टान से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, वलन, भ्रंश, अपक्षय, कटाव, चक्र, ये सब एक टॉपिक है जिनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे अपक्षय, अपक्षय क्या बताइए। फिर क्वेश्चन हो सकता है कि जल निकासी के बारे में बताइए। डेविस और पेंक जो प्रमुख विद्वान के द्वारा कटाव क्या होता है इसके बारे में बताइए। तो इस तरीके के प्रश्न पूछे जाएंगे यूनिट नंबर थर्ड से। उसके बाद यूनिट नंबर फोर्थ आ जाएगा। फोर्थ नंबर यूनिट में आपको नदी से जुड़े क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। नदी क्या है, नदी की परिभाषा दीजिए, ठीक है। नदी से संबंधित क्वेश्चन कोई पूछा जा सकता है, नदियों के बारे में बताइए, ऐसा भी हो सकता। उसके बाद अगला है कि का कास्टर किसे कहते हैं, एओलियन, हिमानी और तटीय भू आकृतियों से जुड़े क्वेश्चन देखने को मिलेंगे फोर्थ यूनिट में, ठीक है। उसके बाद फाइव नंबर यूनिट में वायुमंडल की संरचना के बारे में बताइए, वायुमंडल की संरचना कैसे हुई है, वायुमंडलीय दबाव और हवाएं बताइए, मतलब कि वायुमंडल की परिभाषा और वायुमंडल की संरचना के बारे में आपको तैयार करना है। सूर्य तप क्या है इसके बारे में पढ़ लेना है। उसके बाद वायुमंडलीय दबाव क्या है और इसकी जो हवाएं होती हैं, हवा वायु, उसके बारे में, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है। सिक्स नंबर यूनिट में आपको वायु राशि और वाताग्र, वायु राशि और वाताग्र से जुड़े क्वेश्चन पिछले बारों में कई बार रिपीटेड हैं, तो ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। चक्रवात किसे कहते हो, प्रतिचक्रवात के बारे में दोनों पढ़ लेना है। एक क्वेश्चन तो फंस ही जाएगा, चाहे चक्रवात से जुड़ा क्वेश्चन आए या फिर प्रतिचक्रवात से जुड़ा क्वेश्चन आए, ये भी दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आर्द्रता भी कई बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन, क्योंकि आपके सिलेबस में है, टॉपिक्स में है, तो सिंपल सी बात है, एक प्रश्न बनता है। वर्षा किसे कहते हैं, यानी कि बारिश जो होती है, और वर्षा के प्रकार बताइए, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। ये सब बिल्कुल आसान है, आप लोगों को इसमें मुझे डीप में एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं। वर्षा और चक्रवात, वायुराशि, ये सब आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, मतलब कि सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं क्लास, बारहवीं से पढ़ते आ रहे हैं, तो इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं। बस आपको इस बात को ध्यान रखना कि ये टॉपिक्स हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये आपके टॉपिक्स में है, आपके सिलेबस में है। सेवन नंबर यूनिट में आपको महासागर, महासागर की तलहटी, समुद्र जल की संरचना कैसे हुई है, तापमान एवं लवणता क्या है, महासागरीय जल परिसंचरण क्या होता है, ठीक है, लहरें क्या है जो बड़ी बड़ी होती हैं, धाराएं और ज्वार क्या है, महासागरीय निक्षेप, मूंगे और एटोल, ठीक है। तो इसमें से जो महत्वपूर्ण टॉपिक है, लहरें हैं, धाराएं और ज्वार है, तापमान एवं लवणता है, महासागरीय जल, ये कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जिनके बारे में प्रश्न फंसेंगे।
आठ नंबर यूनिट में आपको जीवमंडल के बारे में क्वेश्चन आएंगे, जीवमंडल किसे कहते हैं, जैविक उत्तराधिकार बहुत कम आता है, बायोम भी बहुत कम आता है, चिड़ियाघर, भौगोलिक दुनिया के क्षेत्र ये कम आते हैं, लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट ज़्यादा टॉपिक्स है वो है जीवमंडल, ठीक है, और कभी-कभी जैविक उत्तराधिकार से बड़ा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, और बाकी ये बहुत कम आते हैं, लेकिन है आपके सिलेबस में, टॉपिक्स में, तो ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये आपका पूरा का पूरा रहा सिलेबस। मेन बात यह है कि इंग्लिश में आपको पूरे यूट्यूब पर कोई भी आपको हिंदी में कन्वर्ट करके सिलेबस नहीं दे रहा, सब लोग इंग्लिश में रहता है, उसी में ऐसे इधर उधर कर देते हैं, ये ऐसे पढ़ लेना, ये ऐसे आ जाएगा, और हम आपको पूरा का पूरा हिंदी में कन्वर्ट करके और आपको आपकी भाषा में, जिस भाषा में आप समझ सकते हैं उस भाषा में आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया। प्लस बेसिक एक्सप्लेन मैंने आपको किया, बेसिक जानकारी दी कि यहाँ यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ये टॉपिक्स हाई लेवल के हैं, इन पे जुड़े क्वेश्चन पिछले वर्षों में बने, वो जानकारी दी। बाकी मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ हमारे सिलेबस की क्लास है कि हाँ भैया ये सिलेबस है, ये हिंदी में मैंने कन्वर्ट कर लिया, ये टॉपिक्स है। बाकी एक हो सकेगा तो एक एक चैप्टर करके, एक चैप्टर में कौन, जैसे कि फर्स्ट यूनिट में ये है तो फर्स्ट यूनिट में आपको कहाँ कहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, और प्लस उसके उत्तर के बारे में भी हम आपको चर्चा करेंगे। इसी तरह हर जितने भी यूनिट हैं उसमें से कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं, कौन कौन से पिछले वर्षों में बने हैं, कौन कौन से आ सकते हैं, वो हम आपको बताएंगे, ठीक है। बाकी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं, अब आप हमारे चैनल success2u से जुड़ गए हैं, बस आपकी जिम्मेदारी ख़त्म, हमारी जिम्मेदारी चालू हो गई। शुरू से लेकर सिलेबस से लेकर chapter wise classes, videos, Mahasangram videos, revision videos, model paper सब आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। बस आपका अपना चैनल से जुड़े रहिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram WhatsApp का लिंक दिया गया, उससे ज्वाइन हो जाएंगे तो पर्सनल कोई भी आपको प्रॉब्लम होगी, कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो उस पर कॉन्टैक्ट करके आप हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। जल्दी ही अन्य भी सब्जेक्ट की सिलेबस वाली क्लासेस मिल जाएंगे आपको। जय हिंद, हिंदी में वो भी, ठीक है।